नमस्का दोस्तों मेरे नाम डॉक्टर राजी शौधरी स्वागत एक बार फिर से आपका Physics Guru डॉक्टर R.C. Sir Online Learning Platform पर दोस्तों आज हम आपके लिए Class 11th Collision of Particles, कनों की संगट इसके बहुती महत्वपूर्ण Important MCQ Questions का Collection आपके लिए लाए हैं अगर आप किसी भी Competition एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें UPSC, RPSC, IIT, J, Mains, Advance, NEET, 11, 12 और किसी भी State या पिसे Central Government की एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज का Lecture वीडियो आपके लिए बहुत ही Important है और हाँ दोस्तों अगर आपने हमारा YouTube चनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आज ही सब्सक्राइब करें और notification bell दोस्तों जरूर प्रेस करें ताकि next वीडियो जो हमाँ upload करेंगे वो आप लोगों को जो है वो माध्यम से मिल सके तो दोस्तों start करते हैं आज का Lecture वीडियो question number first दोस्तों आपके सामें देखी क्या दे रखा है कि ये द्रविमान संख्या का एक नाबिक जो प्रारब में विरा मवस्था में है वी चाल से एक अलफा कण को उच्छित करता है तो पुत्री नाबिक की प्रतिक्षिपित चाल जो है वो कितनी होगी रिकॉयल वेलोसिटी निकाल ली है तो यहां पर डाइग्राम से अगर हम इसको समझे तो इस परकार से दे रखा है कि आपके पास में कोई भी एक नाबिक है नूकलियस बना दिया हम नहीं है और इस नूकलियस का जो द्रवमान संक्या है वो हमारे पास में दे रखिये एक और आप लोगों को पता है प्यारे बच्चों के अलफा कर्ण जो होता है उसका मास चार गुना होता है प्रोटोन का डबली आयोनाइज्ट हीलियम एटम होता है तो इसका जो द्रवमान है M2 ये मान लिया मैंने इसमें लगबग 4 कह दे तो इसमें क्लियर और आपको बता है यहां पर ये रेस्ट कंडिशन में है तो इसका इनिशिल वेलोसिटी जीरो साथ में जब इस नुकलियस से ये अलफा कर्ण निकल जाएगा तो पीछे हमारे पास में जो नुकलियस बचेगा उसका मास कितना है तो आपको पता है A मास नंबर में से 4 अगर रिमूव कर दिया और आप से पुछा इसकी स्पीड कितनी है तो हमने इसकी स्पीड जो है वो भी माल लिए कंजर्वेशन आफ मोमेंटम हम ये कह सकते हैं कि बिफोर दग कॉलिजन या बिफोर एक्स्ट्रेक्शन जब ये इसमें से निकला तो उस समय इसको ऐसे कह सकते हैं देखें M1 U1 प्ल इसका मास तो A है परंतो वेलासिटी जीरो होगी प्लस करके M2 4 मास है हमारे पास में और वेलासिटी जो दे रखी है वो आपको V दे रखी है इक्वल्स टू M3 इसका मास हमारे पास में कितना है A माइनस 4 और वेलासिटी आपको कैलकुलेट करने V डैश कर देता हूँ ये 0 ह इसको नीचे shift करो, तो V- is equals to होगा 4V upon A-4, तो जो हमारे पास में daughter nuclear ही है, उसकी जो recoil velocity है, वो हमारे पास कितनी होगी, अब option देख लीजे कौन सी है, 4V upon A-4, यानि A option हमारे पास में correct answer है दोस्तों, first question का, question number second देखिए, question number second में क्या करका है, M- द्रविमान की एक वस्तू, V- प्रारंबिक वेक से गती करती हुई, M- द्रविमान की किसी स्थिर वस्तू के समक्ष टकराती है, तो diagram बना देते हैं, साथ में, आपको क्या दे रखा है, एक body जिसका मास है, small M दे रखा है, यह है, और V- velocity से जा रही है, यह किसी दूसरे पि इसका मास हमारे पास में जो है, वो हो गया, capital M, पर साथ में आपको दे रखा है, कि rest condition में, इससे strike करती है, तकर के पश्चात, M- द्रविमान की वस्तू विरा मवस्ता में आ जाती है, अब यह rest में हो जाएगी, इसको आपने कह दिया, कि M- द्रविमान की वस्तू है, यह rest म हो गई है, यह after the collision की बात कर रहे हैं हम इसमें, फिर कह रहा है, तथा केवल M- द्रविमान की वस्तू गती करती है, अब यह जो body हमारे पास में है, यह move कर रही है, यह M- द्रविमान की वस्तू, यह vague से गती कर रही है, अम मान लिया इसको हम V-डash कह लें, तो आप से वेग आदान-परदान कर लेता, देखिए, यह motion में था, यह rest में थी, और जैसे यह इसको हिट कर रही है, इसका मतलब क्या हो रहा, दोनों की velocity इंटरचेंज होगी, vague परिवर्तित हो गया, कोई बच्चा बोले, sir, vague परिवर्तित कैसे हो, अब आप खुद देखिए, जो first body move कर रही थी, वो तो rest में आगई, और जो rest में थी, वो move कर रही है, इसका मतलब हम यह कह सकते हैं, कि जो दूसरा पिंड गती करेगा, उसकी vague वही होगा, जो पहला पिंड गती कर रहा था, वी हो गया, और vague interchange होने के लिए condition लगती है, यह तभी possible होता है, जब दोनों के दिर कि small m जो है, वो equals to क्या होगा, capital m होगा, तो देखिए, third question हमारे पास में, second question का correct answer है, दोस्तों, number third, question number third में क्या दे रखा है, एक वस्तू A, एक अन्य वस्तू स्थिर B के साथ में पूर्ण परतियास टकर करती है, तो चेक कर लेते हैं, इसमें डाइगराम से, एक हमारे पास में body है, A कह दिया हमने इसमें, अन्य स्थिर वस्तू, दूसरा जो body है, B कह दिया rest condition में, ये विराम अवस्ता में होगी, पहला पिंड जो है, ये गतिशील अवस्ता में था, ठीक है, वेग हमें नहीं पता कितना है, यदि टकर के पश्चात, अब कैसी है, perfectly elastic collision है, पूर्ण प्रतियास टकर है, यदि टकर के पश्चात वस्तूएं समान वेग से परस पर वीपरी दिशा में गतिए करती है, टकर के पश्चात ऐसा सिस्टम होरा देखिए, ये वाला जो पिंड है A, मान लो इस दिशा में गतिए करता है, ये A हो गया, और B जो है आपके पास में मान ये इस दिशा में गतिए कर रहा है, ऐसे B हो गया हमारे पास, चीक है, अब आप लोगों को पता है कि पहला पिट जो है विराम वस्ता में था, ये मोशन में था, ये दोनों मूग कर रहे हैं, वीपरी दिशा में चलती है, अब समान वेग से चल रही है, तो इसका मतलब इस इसकी वेलोसिटी भी है, डायरेक्शन ओपोजिट है, इसका मतलब एक प्लस में होगा तो एक बाइनस में होगा, अब इसकी बात करें, इसका वेग हमें नहीं पता, माल लिया इसकी वेलोसिटी हमारे पास में यू होगी, चीक है, तो आपसे पूछ रहा है, A और B के जो द कह सकते हो, कि अगर मैं कंजर्वेशन को यूज करता हूँ, तो मेरे पास में क्या आएगा, देखिए, संबेक संरक्षन से, M A इंटु यू, प्लस M B इंटु जीरो, क्योंगी रेस्ट में था ये, इक्वल्स तू, यहाँ पर आपके पास में क्या बनेगा, M A और M A U इस इकल्स तू, यह बन गया आपके पास में, M A V माइनस में, और यह बन गया आपके पास में, प्लस M B इंटु वी, अब देखिए, यहाँ से आप दो काम कर सकते हो, या तो आप इस V की वैल्यू निकाल लो, तो V की वैल्यू अगर मैं निकालना चाहूं कि फाइनल व M A V, इसको मैंने फर्स्ट इक्वेशन कहके छोड़ दिया, अब देखिए, साथ में मैं आपसे कहूं कि कंजर्वेशन आफ मुमिन्टम के साथ में कंजर्वेशन आफ एनरजी यूज़ करू, क्योंकि मुझे यह टक्र कैसी देर कि पूर्टे प्रतियास टक्र, यानि टक्राने के पश्चात और टक्राने के पहले, इनकी जो गतिजूर्जा हैं वो संदक्षिती, तो इसका मतलब मैं यह कह सकता हूँ, पहले पिंड की गतिजूर्जा, हाफ M A U स्क्वेर, प्लस दूसरे पिंड की गतिजूर्जा 0, रेस्ट कंडिशन में, इक्वल्स टू हो M A V स्क्वेर, स्क्वेर है तो नेगेटिव पॉजिटिव में गन्वर्ट हो जाएगा, प्लस करके यह हो जाएगा, हाफ M B V स्क्वेर, अब देखे दोस्तों, हाफ से हाफ जो है वो कॉमना कैंसल आउट हो गया, इधर बना हमारे पास में M A U स्क्वेर, इसी कल्स टू, V स् यहाँ बन जाएगा, आपके पास में M A प्लस M B, अब ध्यान से देखेगा, इन दोनों इक्वेशन्स को यूज करके आपको सॉल आउट करना है कि हमारा आंसर क्या होगा, बड़ा सिंपल सा है, चाहो तो आप V की वैल्यू पुट कर दो, चाहो तो आप यहाँ से U की वैल् यह बनेगा मेरे पास में M B, मैं इसको लिख देता हूँ ऐसे, यह बन जाएगा M B माइनस M A, अपोन करके बना हमारे पास में M A, और यहाँ पर आजाएगा V, इस वैल्यू को हम यहाँ पर शिफ्ट कर देगे, तो यह बन जाएगा, देखिए M A, और इसका स्क्वेर करना ह तो यह बन जाएगा M B, माइनस M A, का होल स्क्वेर, होल डिवाइड़ बाई, यह बना हमारे पास में M A का स्क्वेर, और साथ में नंबर चल रहा है, इसमें V स्क्वेर, इस इकल्स टो V स्क्वेर, और यह है M A, प्लस M B, V स्क्वेर से V स्क्वेर कैंसल आउट हो गया, एक M एक में से कैंसल आउट होगा अब इसमें आपको क्या करना है दोनों के मास का रेशियो निकालना है तो देखिए खूब सारे फंडे हैं सॉल करने के मैं एक काम करता हूँ इसको यहां शिफ्ट कर देता हूँ क्या बन जाएगा मेरे पास में M B माइनस M A whole square is equals to यह यहां जाएगा तो यह बनेगा M A square प्लस करके M A M B यह multiply हो गया अब इसका formula open कर लीजिए M B square plus M A square माइनस हो गया हमारे पास में 2 M A M B is equals to हमने कहा M A का square plus M A M B अब देखिए M A square M A square से cancel out हो गया यह number इस side shift होगा तो 3 आ जाएगा देखे 2 M A M B माइनस का है इदर आएगा plus आएगा 3 times हो गया तो क्या बन रहा है मैं यहां लिख देता हूँ M B का square is equals to यह बन जाएगा 3 times of M A M B M B से M B cancel out हो जाएगा इनके मास का रेशियो चाहिए यानि M A upon M B तो 3 को नीचे shift कर दो तो यह यहां आ जाएगा हमारे पास में M A upon M B is equals to 1 by 3 यानि इनके मास का जो रेशियो है हमारे पास में वो कितना है 1 by 3 देखिए 1 by 3 भी option दे रहे रहे है दोस्तों इसलिए लग रहे है क्योंकि question में दे रखा है कि पूर्टे प्रतियास चक्र है तो 3rd question का correct answer हमारे पास B option हुआ दोस्तों next question number 4 में क्या दे रखा है M दरविमान की बड़ी गेंद U-4 से चल कर M दरविमान के किसी स्थिर छोटी गेंद से टकराती है diagram mention कर देते हैं हम इसमें एक बड़ी गेंद हमारे पास में है जिसका दरविमान मास जो है वो हमारे पास में है capital M और बड़ी गेंद U-4 से चल रही है speed दे रखी है और एक छोटी गेंद से टकराती है जिसका दरविमान small M है साथ में ये rest में है विरा मवस्ता में अब टकराने के पश्चात कह रहा है अत्य छोटी गेंद की चल U तथा बड़ी गेंद की चल V हो जाए तो V का मान कितना होगा अब हम बात कर रहे है कि छोटी गेंद जो आगे थी small M इसकी चाल कह रहा है कि U हो जाए इंटर्चेंज ओरियस में U हो गई और बड़ी गेंद जो हमारे पास में थी M इसकी चाल कह रहा है V हो जाए हमारे पास में तो आप से पूछा है कि V का मान कितना होगा conservation of momentum सिंपल सा क्योंकि हमें नहीं पता है कि यहां पर टक्कर प्रतियास्त है कि अग प्रतियास्त है इसी लिए kinetic energy को conserve लेने की जो तरीका है वो हम use नहीं करेंगे हम सिरफ momentum को conservation में use करेंगे तो क्या होगा टक्कर से पूरू का संवे और टक्कर के पश्चात का संवे यह दोनों सेम होंगे आपस में तक्कर से पूरू m into u plus zero equals to m into v plus करके m into u आपको इस v की value निकालनी है तो आप एक simple सा काम करें इसको यहां shift कर दें तो क्या बन जाएगा हमारे पास में m u minus m into u is equals to m into v common out ले ले जिए m minus m u is equals to m into v m को नीचे shift करो v is equals to हमारे पास में आएगा m minus m upon capital m into हो गया आपके पास u अब यह option कौन सा है m minus m upon capital m m minus m upon capital m into u देखिए first fourth question का a option हमारे पास में correct answer है दोस्तों next question number 5 तक्कर अगर पूर्णते a प्रतियास्त होगी तो coefficient of restitution कितना होगा मैं आपको एक चीज बता दू तक्कर जो होती है हमारे पास में तीन बरगार की है अगर तक्कर पूर्णते प्रतियास्त हो पूर्णते प्रतियास्त टक्कर हो perfectly elastic collision हो हमारे पास में तो condition में e की value होती है अगर तक्कर पूर्णते है अप्रतियास्त हो अप्रतियास्त अगर perfectly inelastic collision है तो प्यारे बच्चों e की value होगी zero और दैनिक जीवन में daily life में जितने भी collision होते है वो केवल और केवल अप्रतियास्त टक्कर होते है अप्रतियास्त टक्कर है हमारे पास और अप्रतियास्त टक्कर में e की value zero से बड़ी और एक से चोटी अब आप से कह रहा है कि पूर्णते अप्रतियास्त है पूर्णते अप प्रतियास टक्कर है तो E की वैल्यू कितनी होगी जीरो होगी यानि फर्स्ट आप्शन A आप्शन हमारे पास में करेक्ट आंसर है फिफ्ट कॉश्शन का नेक्स्ट कॉश्शन नम्बर सिक्स विराम अवस्था में एक भरी नाबिक दो टुकड़ों में टूट जाता है जो आठ अनुपात एक के वेग में गती करता है तो डाइगराम मनायता है इसमें देखिए आप से कह रहा है कोई भी एक नुकलियस है हमारे पास में मानलो इस परकार से हमने मैंशन कर दिया ये कोई भी नुकलियस हो गया आप से कह रहा है कि भारी नाबिक है रेस्ट कंडिशन में था विराम अवस्था ये दो भागों में विवाजित हो जाता है जिनके वेग का रेशियो दे रखा आठ अनुपात एक खंडों की त्रिज्जाओं का अनुपात बता दीजिए मान लीजिए पहला नाबिक हमारे पास में यहां हो गया और दूसरा आपके पास में यह बन गया तो पहले को ए कह दिया दूसरे को हमने भी कह दिया अब एक चीज़ देखिए एक ही नाबिक के दो टुकड़े हुए इसका मतलब डेंसिटी सेव होगी तो हम यह कह सकते हैं कि घनत्व जो है दोनों का डेंसिटी वो आपके पास में क्या होगी समान होगी मान लो पहले का वेग हमारे पास V1 है और दूसरे का वेग होगया V2 आपको इनकी त्रिज्जाओं का रेशियो बताना है तो रेडियस R1 होगया और रेडियस R2 कंजर्वेशन आफ मोमिन्टम में यूज करूँ तो आप यह कह सकते हो कि इन दोनों का मोमिन्टम जो है सेम होगा सेम तरीके से टकर से पूरू टकर के पश्चा तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ इसमें देखिए M1 V1 is equals to M2 V2 यह कह सकते हैं अब मास जो होता हमारे पास में उसका फॉर्मला होता है घनत्व इन्टो आइतन यह यूज करेंगे इसमें डेंसिटी माल लो मैंने डी माल ली क्योंकि दोनों की सेम है और गुलाकार होने के कारण आइतन होगा फॉर अपॉन थ्री पाई आर वन क्यूब सेम तरीके से अगर मैं M2 की बात करता हूँ तो यहां पर भी यह होगा घनत्व इन्टो आइतन यानि डेंसिटी इन्टो वॉल्यूम डेंसिटी सेम रहेगी और फॉर अपॉन थ्री पाई आर टू क्यूब होगा हमारे पास अब वैल्यू डाल देतें देखिए और साफ आपको पता है के डी से डी कैंसल आउट फॉर अपॉन थ्री पाई से फॉर अपॉन थ्री पाई कैंसल आउट बचे का क्या r1 cube v1 is equals to r2 cube v2 यह हो गया हमारे पस अब देखो दोनों के radius का ratio पूछा देखो इसको यहां नीचे shift करो r1 upon r2 का whole cube is equals to v2 upon v1 क्यों बटा दीजिए यहां से तो यह बन जाएगा r1 upon r2 is equals to cube root हो गया घनमूल किसका? v2 upon v1 अब देखिए यहां पर v1 upon v2 दे रखा है और यहां पर v2 upon v1 है तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ यह 8 upon 1 है तो यह 1 upon 8 हो जाएगा हमारे पास और 1 by 3 है आठ का गनमूल होता है 2 तो यह बन जाएगा 1 by 2 इनके radius का ratio है 1 बटा 2 तो देखिए A option हमारे पास में 6 का correct answer है बच्चों गलती ना कर दें क्योंकि जस्ट इसका उल्टा answer दे रखा यहां पर 2 ratio 1 तो 6 question का correct answer A option दोस्तों question number 7 देखिए बड़ा important question है एक गन H उचाई के एक शैतिस तल पर गिरता है तथा कुने उचलता है यदि प्रत्यास्ता गुणांक E है तो rest में आने से पहले total distance कितना cover करेगा देखिए diagramatically अगर हम इसको समझे मान लिया यह हमारे पास में कोई भी एक gain है यह इस प्रकार से और यह हो गई हमारे पास में सत्य अब आपको पता है कि प्रतियक टक्कर के पश्चात में उपर से नीचे आई यह यहां से यह वापस rebound होगी उपर इतना गई फिर वापस उपर से यह नीचे आ रही है फिर वापस यह rebound होगी इस प्रकार से यह लगातार चलती जाएगी अब दीरे दीरे आप खुद देख रहे हो कि इसकी height जो है वो reduce हो रही है क्यों energy loss होने के कारण हम ऐसे अब इसमें देखो यहां आई यहां से यह वापस उपर की तरफ चली गई ऐसे फिर उपर से यह नीचे आगई ऐसे है फिर यहां नीचे आई यह नीचे से rebound होई उपर की तरफ और उपर से वापस होगई यह नीचे इसमें नीचे से फिर गई उपर की तरफ ऐसा जादा नहीं बना पाएंगे हमें इतना पता है कि ये इस परकार से मोशन कर रही नहीं ये यहां से ऐसे है ये यहां से ऐसे इस परकार से टकरा रही है कोलिजन हो रहा है अब ये कह रहा है कि रुकने से पहले टोटल कितना distance cover किया इसने तो हमने कहा कि यह जो height थी हमारे पास में इसको h कहा दिया टकराने के पश्चाथ h1 height हो गई first collision के बाद दूसरी टकर के बाद में h2 हो गई तीसरी टकर के बाद में h3 हो गई और इस प्रकार से यह hn तक चलेगा तो आप यह कह सकते हो कि total distance हमारे पास जो है वो कितना है h plus twice of h1 twice of h2 plus twice of h3 plus dash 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 यह हमारे पास में हो जाएगा twice of hn हो गया अब देखिए प्रतियक टकर के पश्चाथ जो height cover करती है वो कितनी है यानि h1 is equals to होगा e square h same तरीके से h2 जो हमारे पास में है वो e की पावर 4 h हो गया h3 हमारे पास में जो है e की पावर 6 h हो गया और h की पावर n की बात करें तो e की पावर 2n into h हो गया यह already हम थियोरी में फंडा कर चुके है तो यह सारी value put कर देगे s is equals to h plus देखिए 2 e square h 2 e की पावर 4 h 2 e की पावर 6 h और plus करके dash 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 2 e की पावर 2n into h अब क्या होता है कि बच्चा यह 2 लगाना भोल जाता है क्योंकि देखिए उपर जा रहा है और नीचे आ रहा है double distance cover हुआ तो overall में तो हम h common निकाल लेंगे इसमें 1 आ जाएगा और इस वाले नंबर के अंदर में देखिए आप 2 e square common खीच रो तो अंदर कितना बन जाएगा 1 plus e square plus e की पावर 4 plus e की पावर 6 plus dash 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 ऐसे चलेगा हमारे पास में अब जड़ा ध्यान से देखिएगा यह series जो है आपके पास में पदों का जो योग होता है वो होता a upon 1 minus r यह कब होगा जब r की value एक से छोटी होगी r क्या है इसमें r को हम कहते सार्व अनुपाद सार्व अनुपाद common ratio कहेंगे यह कैसे निकलता है second divided by first या third divided by second या fourth divided by third हर एक number को उसके पिछले वाले number से divide करना है क्योंकि अनुपाद दे रखा है तो मैं इसको इससे divide करता हूँ तो यह मेरे पास आएगा e square इसको इससे divide करो तो भी e square इसको इससे divide करो e square अब देखिए e जो है इसकी value less than 1 होती है क्योंकि यह क्या है हमारे पास में coefficient of restitution एक हो नहीं सकता एक से ज़्यादा हो नहीं सकता तो यह formula use होगा तो s is equals to h लिखा हमने one plus two e square अब देखिए a क्या है पहला number प्रथम पद मैं यह लिख देता हूँ फिर कहीं गलती नहो इसमें प्रथम पद first number है हमारे पास तो यह first number कितना one हो गया upon one minus r हो गया e square अब LCM ले डालते है h one plus यह बन जाएगा आपके पास में देखो यह e square है मैंने e लिख दिया two e square upon one minus e square हो गया इसमे LCM ले डालते है h यह बन जाएगा one minus e square इसको यह शिफ्ट करें one plus e square यह minus है देखो plus लिख दिया मैंने इसमे यह है one minus e square plus two e square अब देखे two e square में से one e square गया तो one बच गया आपके पास में आएगा रुकने से पहले जो total distance cover किया h यह लिखा हुआ यह हो जाएगा हमारे पास में one plus e square upon one minus e square अब यह answer दूढना है आपको h one plus e square upon one minus e square तो यह हो गया देखे h one plus e square upon one minus e square a option तो साथवे question का correct answer हमारे पास में a option दोस्तों next question number आठवा जब दो दरवेमान m1 और n2 टकराते हैं इनके सापेक श्वेगों में परिवर्तन का अनुपाद बताईए ratio of their relative velocities कितनी होगी तो हमने एक simple से चीज कही नेके diagram mention करते हैं मान लो यह पहला पिंड है जिसका दरवेमान m1 दे रखा है और u1 हो गया यह दूसरा पिंड हमारे पास में है m2 मास हो गया और velocity u2 हो गया टकराने के पश्चाथ after the collision मास सेम रहेंगे इसके m1 हो गया velocity v1 और second body जो है उसका मास सेम रहेगा m2 और velocity हो गई v2 आपको क्या निकालना ratio of the change in relative velocity मैं आपको पहले लिख देता हूँ निकालना क्या इसमें हमें देखिए दोनों की जो velocity है पहले u1 थी और बाद में v1 इनका minus u2 थी और ये v2 थी इनका minus निकालना है तो चेक कर लेते हैं conservation of momentum यूज करें तो m1 u1 plus m2 u2 is equals to m1 v1 plus m2 v2 अब देखिए m1 v1 है तो पहले pinड की बात करते हैं इसको उठा के यहां shift करों तो यह क्या बन जाएगा आपके पास में m1 u1 minus m1 v1 first का first के साथ second का second के साथ इसको उठा के यहां shift करों तो यह बन जाएगा m2 v2 minus m2 u2 इसमें से m1 common आ रहा है यह बन जाएगा हमारे पास में u1 minus v1 is equals to m2 common आ रहा है यह बन जाएगा v2 minus u2 अब देखिए यह है relative velocity पहले की तो हम लिख सकते हैं m1 delta u1 कह दिया हमने यानि first body की relative velocity equals to यह हो गया हमारे पास m2 और यह second body की relative velocity होगी अब आप से इनके सापिक श्वेगों का अनुपात पूछ रहा था इसको नीचे shift करेंगे इसको यहां ले आएंगे तो हम कहेंगे delta u1 upon delta u2 is equals to m2 upon m1 यह आंसर है हमारे पास में अब यह डूण लो कौन सा होगे तो आप कोगे m2 upon m1 यानी c option 8th question का correct answer c option है दोस्तों next question number 9 देखिए विश्रा मवस्था में रखा एक कण विस्पोट के पस्चात m1 और m2 द्रवमान के दो कणों में तूट जाता है ठीक है तो हम इसको diagram मना लेते है यह हमारे पास में कोई भी एक कण होगे यह particle है मास m मान लिया वीपरी दिशाओं में v1 और v2 वेक से कती करते है ध्यान से से नहीं एक है रेस्ट में था जैसी ठकराया आपस में यह इधर चला गया m1 मास v1 वेलोसिटी से यह हमारे पास में दूसरी बॉड़ी है m2 मास v2 वेलोसिटी opposite direction में इनकी गतिज उर्जाओं का अनुपात बताना आपको e1 upon e2 यानि first body की kinetic energy और second body की kinetic energy का ratio गतिज उर्जाओं आपको पता है simple सी कितनी होती है half mb square अब अच्छा बोलेगा sir v1 मुझे पता नहीं v2 पता नहीं option सिरफ मास में दे रखे तो concept हम यहां पर build करेंगे देखे आपको इतना पता है कि किसी भी टकर में किसी भी कॉलिजन में kinetic energy conserve बले मत हो और momentum हमेशा conserve होता है तो kinetic energy की मैं बात करता हूँ is equals to formula क्या होता हमारे पास में half mb square m से multiply किया m से divide कर दिया kinetic energy is equals to नीचे हो गया 2m और यह हो गया m square v square तो इसको मैं लिख सकता हूँ p square upon 2m आपको पता है कि दोनों का momentum conserve हो गई है तो मैं ऐसे कहूंगा इसमें देखिए कि kinetic energy जो है वो inversely proportional हो गई m के mass के बड़ा simple सा फंड़ा आगया हमारे पास तो हमें बताए कि e1 upon e2 इसकी value क्या होगी गतिज उर्जा द्रवेमान के वित्करमा नुपाती होती inversely proportional to mass q p constant is में तो देखिए e1 उपर लिखा हुआ है तो m1 नीचे हो जाएगा e2 नीचे लिखा हुआ है m2 उपर आजाएगा m2 उपर बस कुछ नहीं एक simple सा concept यूज करना उस concept के basis पे आपको जवाब देना है next question question number दसवा क्या कह रहा है एक neutron किसी स्थिर neutron से प्रत्यक्ष प्रत्यास संगट करता है आपस में टकराता है संगट में neutron की आनशिक उर्जा शाय कितनी होगी energy loss कितनी हो रही है चेक कर लेते हैं इसमें देखिए आपको क्या दे रखा है कि एक neutron है हमारे पास में ये रहा इसमें neutron मैं लिख देता हूँ एक neutron heaviest fundamental particle है एक neutron किसी स्थिर मालो किसी वेग से चल रहा है U1 से एक विराम अवस्था के rest condition में neutron से टकराता है neutron से mass जो है double होगा proton का तो हम कहेंगे rest condition में है तो U2 is equals to कितना हो गया zero हो गया हमारे पास में अब ये कह रहा है कि टकराने के पश्चात में दोनों गती करना start करेंगे neutron भी चल रहा मालो neutron जो है यहां लिख देता हूँ मैं neutron इसकी speed जो है वो हो गई V1 और दूसरा particle हमारे पास में जो neutron है इसकी speed V2 कह देते है neutron speed हो गई V2 अब ये मांग किया रहा आप से ये कह रहा है कि neutron में आन्शिक उर्जा 6 कितना होगा यानि neutron में energy loss जो है वो कितना होगा देखिए उर्जा 6 जो है वो अनुपातित होता है कैसे निकालते है बड़ा simple सा देखिए उर्जा 6 अगर निकालना है उर्जा 6 energy loss किसका निकालना है आपको ये neutron का निकालना है तो हम कहेंगे change in energy divided by initial energy कितनी थी अब change in energy कैसे निकालोगे कि भाई पहले energy कितनी थी minus बाद में कितनी energy हो गई तो change निकालेंगे तो ये neutron यहां लिखा हुआ है और ये neutron यहां लिखा हुआ है इन दोनों की energy का variation चाहिए तो मैं एक simple सा fund आपके सामने use करता हूँ इसको मैं कह सकता हूँ E1 minus E2 upon करके हमने लिखा E1 अब देखे दोस्तों E1 मतलब neutron की initial energy तो half mb square यूज़ करेंगे तो यह हो जाएगा half mass of neutron और यह हो जाएगा u1 square ठीक? minus half mass of neutron और बाद में इसकी velocity हो गई v1 square v1 की value आपको निकालनी पड़ेगी divided by करके यह बन जाएगा half mass of neutron और यह हो जाएगा u1 square clear? सिरफ और सिरफ पहले इसकी value निकालके यहाँ replace करनी है तो देखें mass of neutron, mass of neutron, mass of neutron cancel out हो रहा हाफ, half, half cancel out हो रहा है बचेगा क्या आपके पास? यहाँ पर बचेगा u1 square minus v1 square upon करके यह बना u1 square अब इसको यहाँ रोग देते आपको यह निकालना है कि टकराने के पश्चात neutron की जो velocity है वो कितनी है? तो दोस्तों आप लोगों को formula बता रखें कि टकर के पश्चात v1, v2 कैसे calculate करते हैं तो मैं यह कह सकता हूँ v1 is equals to formula होता है m1 minus m2 upon m1 plus m2 यहाँ बन जाएगा u1 plus 2 m2 u2 upon बन गया हमारे पास में m1 plus m2 अब आप खुद देखिए u2 की value 0 है तो इसका मतलब यह जो component है आपके पास में यह तो 0 हो गया इसमें m1 मैं neutron को मान लेता हूँ m2 मैं neutron को मान लेता हूँ तो v1 is equal to mass of neutron और neutron की बात करें बड़ा simple सा फंडा है तो मैंने लिख दिया mass of neutron minus mass of neutron upon करें mass of neutron plus mass of neutron into u1 अब देखो दोनों में relation क्या है हम لمसम यह मानते है कि proton और neutron इन दोनों के दरवमान सेम होते है और जो neutron होता है हमारे पास में इसका mass double है mass of proton का तो मैं यह भी लिख सकता हूँ double होगा mass of neutron का तो जहां जहां neutron है वहां double लिख दूँगा मैं neutron का equals to मेरे पास क्या बनेगा mass of neutron minus twice of mass of neutron upon mass of neutron plus twice of mass of neutron और यह बन गया आपके पास में u1 mn mn कट गया तो v1 is equals to उपर है minus 1 upon यह बन गया आपके पास 3u1 minus यह बता रहा है कि opposite direction में जाएगा परन तो यहां पर square लिखा हुआ है तो मैं इनकी जो value है वो replace कर देता हूँ तो equals to में यहां लिख रहा हूँ क्योंकि यहां जगे नहीं है इसमें देखे u1 की value as it is लिखेंगे u1 square minus v1 square इसका square करना है तो यह बन जाएगा 1 upon 9 u1 square upon यह बन जाएगा u1 का square u1 square कुमना कड़ गया 1 minus 1 upon 9 आपके पास बचेगा यह 9 minus 1 8 upon 9 यह हमारे पास energy है तो उर्जा में शय जो है neutron में वो हमारे पास होगा 8 upon 9 तो B option जो है प्यारे बच्चों 10th question का हमारा correct answer है next question number 11 देखे क्या दे रखा है दो कण जिनके द्रवमान M A और M B है तथा वेग करमश V A और V B है सीधी टकर करते हैं टकर के पश्चात उनके वेग परस पर बदल जाते हैं इंटरचेंज हो जाते हैं दोस्तों concept यूज होगा इसमें मैंने आपको अलड़ी पहली कहा कि दो विचार दा रहे हैं इनको वाइस वर्सा बोल सकते हो आप यह कह सकते हो कि यदी वेग परस पर परिवर्तित हो जाते हैं परिवर्तित होते हैं होते हैं तो M1 is equals to M2 होगा इनके मास जो हैं वो सेव होगी अब उल्टा भी बोल सकते हैं अगर मास सेव हैं और फिट टकरा रहे हैं तो इनके वेग आपस में इंटरचेंज हो जाते हैं तो दोनों के मास सेम होगे तो मुझे यह पता है कि मास ओफ A बोडी इक्वल्स टू मास ओफ B बोडी तो इसको नीचे शिप्ट कर दीजिए मास ओफ A अपोन मास ओफ B इस इकल्स टू आंसर मेरे पास में कितना या बनाया तो देखिए D option हमारे पास में correct answer है दोस्तो 11 question कुछ question दोस्तों ऐसे होते हैं चो direct concept पे based होते हैं और कुछ में थोड़ी सी calculation चागी होती है next question number 12 देखिए क्या दे रखा है कि 13 वस्था में रखी हुई 4M दरविमान की वस्थूर तो हमने एक काम कहा ये हमारे पास में कोई बॉड़ी है तीन टुकड़ों में विस्थूर्टित हो जाती है मास दे रखा हमारे पास में 4M rest condition में है अचानक इसमें विस्थूर्ट हो जाता है और तीन टुकड़े बन जाते हैं दो समान दरविमान M के टुकड़े एक दूसरे के लंवत है माल लिया यहां बना देता हूं एक टुकड़ा ऐसे चला गया और दूसरा टुकड़ा ऐसे चला गया अब इनके दरविमान M हो गया और M हो गया ठीक है समान दरविमान के टुकड़े एक दूसरे के लमवत वी वेक से स्पीड भी से में दोनों की यह हो गया गती से गती करते तो उत्पन कुल उर्जा कितनी होगी अब तीसरे टुकड़े की आपको एनरजी निकालने पड़ेगी तीसरा टुकड़ा मान लो ऐसे चला गया हो तो आपको पता है कि 4M मास था M और M ये हैं तो रिमेनिंग पार्टिकल 2M हो गया और इसकी वेलोसिटी हमने माली V-बड़ा सिंपल सा फटड़ा है कंजर्वेशन आफ मोमेंटम यूज करेंगे कि तीन टुकड़े हमारे पास तो हम ऐसे कह सकते हैं कि P पूर्व इस इकल्स टू P पश्चा संवेक संडक्षन और आपको पता है कि पहले रेस्ट कंडिशन में था तो 0 पश्चाक में तीन टुकड़े हैं सेम डारेक्शन में होते तो हम यूज करते इसमें P1 प्लस P2 प्लस P3 अब आप ये कह सकते हो कि तीनों टुकड़ों में से दो पर्पेंडिकुलर तीसरा बीच में से जा रहा है इसका फंडा मैं अलड़ी प्रिवियस कोश्चन में बता चुका हूँ P1 वेक्टर प्लस P2 वेक्टर वेक्टर फॉर्म में लेंगे प्लस P3 वेक्टर अब इसको सॉल कैसे करना है तीसरी बॉडी का आपको वेलासिटी निकालनी है तो इसको यहां रोक लो इसको यहां शिप्ट करो तो हम यह कह सकते हैं कि P3 वेक्टर इस इकल्स तो माइनस P1 प्लस P2 वेक्टर अब हम क्या करेंगे डारेक्ट यूस करेंगे क्यूंकि अलड़ी ऐसे दो कोशन हमारे पास आ चुके हैं दोस्तों स्कोर करेंगे और पाइथोकोरस थियोरम के रूप में ले कराएंगे P1 P2 के बीच का एंगल जो है वो 90 डिगरी है तो कॉस 90 की वेल्यू जीरो होगी तो ये बन जाएगा आपके पास में P3 का स्कोर इस इकल्स टू P1 का स्कोर प्लस P2 का स्कोर अब वैल्यू डाल देते हैं P3 हमारे पास में कितना है 2M V डैश का होल स्कोर इकल्स टू P1 कितना हमारे पास में M V का होल स्कोर P2 कितना हमारे पास में m v का whole square square अटा देते हैं इसमें तो 2m v dash is equals to root लगा दिया हमने इसमें ये हो जाएगा 2m square v square आप इसको solve करें 2m v dash is equals to ये m v बहार आ जाएगा root अंदर फस जाएगा इसमें तो देखिए m से m cancel out हो गया तो हम इसको कहेंगे v dash is equals to कितना बना v under root 2 upon 2 इसको हम कह सकते हैं v upon हो जाएगा under root 2 यानि ये जो टुकड़ा है इसकी velocity v upon root 2 होगी ये answer नहीं है आपको बताना है कि total energy कितनी उत्पन होगी तो सीधी सी बात है total energy निकालनी है तो पहले टुकड़े की plus दूसरे टुकड़े की प्लस तीसरे टुकड़े की energy प्यारे बच्चों काइनिटिक एनरजी half mv square होती है तो देखिए पहला टुकड़ा mv square mass velocity प्लस दूसरा टुकड़ा half mv square तीसरे टुकड़े की बात करें तीसरे टुकड़े का mass है 2m तो मैं यहां लिख देता हूँ 2m velocity मेरे पास v by root 2 है तो square करूंगा तो v square upon 2 हो जाएगा अब देखो 2 से 2 cancel out हुआ यह दोनों बन गए हमारे पास में कितने है mv square क्योंकि आधा और आधा यह को जाएगा प्लस करके यह बन गया आपके पास में v square upon देखो यह m है मैंने m लिखा नहीं है मैं लिख देता हूँ यह m अलड़ी है हमारे पास में यह हो जाएगा v square upon root 2 था इसमें तो यह तो v square upon 2 अब solve कर दीजिए तो यह बन जाएगा 3mv square upon 2 तो इसकी जो total kinetic energy होगी 3 upon 2mv square है 3 upon 2mv square देखिए c option बारवे question का correct answer c option दोस्तो next question number 13 विराम अवस्था में 30 kg द्रविमान का एक bum अचानक फट कर 18 kg और 12 kg के 2 द्रविमानों में विभाजित हो जाता है 18 kg के द्रविमान का वेग इतना है तो दूसरे द्रविमान की गतिज ऊरजा चाहिए पहले वेग निकालना पड़ेगा यह आपको दे रखा है कि एक हमारे पास में एक bum है विराम अवस्था में था rest condition में विराम अवस्था में आपको यह दे रखा है 30 kg द्रविमान हो गया इसका ठीक है अब इसके 2 टुकड़े हो जाते एक तुकड़ा हमने मान लिया 18 kg का इसका वेग आपको दे रखा है 6 मिटर पर सेकेट और दूसरा टुकड़ा जो है हमारे पास में 12 kg का इसका वेग हमें नहीं पता तो हम भी मान लेते हैं conservation of momentum कहता टकराने से पहले और टकराने के पश्चा सम्विक समान रहेगा तो आप कह सकते हो पहले तो 0 हो गया इक्वल्स टू 18 इंटू 6 प्लस करके ये बन गया हमारे पास में 12 इंटू V तो पहले V निकालना पड़ेगा इसको यहां शिक्ट करें 18 इंटू 6 माइनस में इस इकल्स टू 12 इंटू V ये कटेगा आपके पास 2 और ये कटेगा 9 तो V इस इकल्स टू आया माइनस 9 मिटर पर सेकेंड यानि जो दूसरा टुकड़ा है उसकी स्पीड माइनस 9 है मतलब ओपोसिट डिरेक्शन में जाएगा अभी मैंने दोनों को सेम डिरेक्शन मना रखा ये ऐसे जाएंगे या फिर ये ऐसे चले जाएंगे अलग किता है फिर आपसे पूछ रहा है कि दूसरे की गतिज उर्जा बताइए तो E2 इस इकल्स टू हाफ मास कितना है दूसरे वाले का 12 वेग हमारे पास में कितना माइनस 9 का स्कुर ये कड़ जाएगा इससे चे 6 इंटू ये हो गया 81 इस इकल्स टू 6, 6, 8 जा 48 486 जूल 486 जूल यानि 13 कुश्चन का करेक्ट आंसर C ओप्शन है दोस्तों कुश्चन नमर 14 दो गोलाकार दरव पिंडों के मद्य अपरतियास टक्र हो रही है प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा अगर हमारे पास में टक्र पूर्टे प्रतियास्त है पूर्टे प्रतियास्त टक्र है पूर्टे प्रतियास्त टक्र है परफेक्टली Elastic Collision है तो इसमें क्या होगा समवेग Momentum प्लस गतिज उर्जा kinetic energy कब होगा जब टकर पूर्णते प्रत्यास्त होगी मान लो अगर टकर मेरे पास में अप्रत्यास्त है अप्रत्यास्त टकर है इन इलास्टिक कॉलिजन है तो इसमें केवल और केवल केवल संवेग संरक्षित रहेगा संवेग संरक्षित रहेगा संरक्षित तंजर्वड रहेगा क्यों काइनेटिक एनर्जी में लॉस होगा और अगर मालो मेरे पास में टकर पूनते अपरत्यास्त है पिन टकराने के बाद चिपक जाते हैं पूनते अपरत्यास्त टकर है परत्यास्त टकर है तो मेरे प्यारे बच्चों, यहां पर भी केवल और केवल संवेक संदक्षित रहेगा, गतिज उर्जा में लॉस सबसे जादा है, अब यहां टकर अपरतियास दे रहा है, पूर्ण गतिज उर्जा संदक्षित रहेगी गलत, पूर्ण स्ततिज उर्जा संदक्षित गलत, रे आज के इस लेक्चर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलिग्राम चैनल का लिंक दे रखा है उस टेलिग्राम चैनल के लिंक की साहिता से आप हमारा टेलिग्राम चैनल जॉइन कर सकते हैं जिससे आपको अपकमिंग वेकेंसी और न्यू वीडियो आपके कोर के जो हैं उनका नोटिफिकेशन मिलेगा तो दोस्तों याज़त दीजिए नेक्स वीडियो में आपके सामने फिर उपस्जित होंगे धन्यवाद